तो हाँ जी नमस्कार, आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं वो चौंकाने वाले राज जो आपको सोने से मतलब हमारी स्लीपिंग जो नींद होती है उससे जुड़े हुए हैं। जी हाँ, इस वीडियो को आप ध्यान से देखिए, ध्यान से, क्योंकि इससे आपको बहुत ही बेनिफिट होने वाले हैं। आपके बहुत से प्रश्न जो करते हैं अक्सर आप डॉक्टर से या फिर किसी से, तो वो सारे प्रश्न नहीं होंगे। जी हाँ, ये वीडियो, इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि अगर आप, तो आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो को, ठीक ना। तो अगर आप नींद में आठ घंटे की नींद नहीं लेते हैं, जी हाँ आठ घंटे की या सात घंटे की, जनरल तो आठ घंटा होता है, लेकिन अगर आप आठ घंटे के छोड़कर सात घंटे नींद लेते हैं, चाहे वो पढ़ाई के कारण लो, चाहे वो किसी और स्ट्रेच के कारण नहीं ले पाते हैं, पाँच घंटा या छः घंटा का नींद लेते हैं, तो इससे आपको बहुत से बीमारियों का सामना करना पड़ सकता है। जी हाँ, आपको बहुत सी बीमारी, बहुत सी बीमारियों का सामना करना पड़ना सकता है, सामना कर सकते हैं। अब देखते हैं वो बीमारियां कौन सी हैं। तो अक्सर क्या होता है कि बच्चों को दिया जाता है कि भाई रात जाग कर पूरा पूरी रात पढ़ो, और क्या होगा हमारा हेल्थ का, ये हम ध्यान ही नहीं देते। मतलब पढ़ाई करना इतना इम्पोर्टेंट है मालूम है, लेकिन अपना स्वास्थ्य को ख्याल में रखिए यार। क्या जाता है अगर हम पाँच घंटे सोते हैं तो सबसे पहला बीमारी तो हमारा क्या होता है कि हमारे शरीर का जो बदन दर्द, घुटनों में दर्द और हाथ पैरों में दर्द होता है। अक्सर बूढ़ी माताओं को मैं बताना चाहूँगा कि वे जो दर्द होते हैं अक्सर नींद पूरी न होने के कारण होते हैं। दूसरा क्या है कि आपका दिमागी टेंशन प्रेशर पूरा बढ़ जाता है और आप कहते हैं मुझे पेन हो रहा है, माथा मेरा पूरा पेन कर रहा है, तो ये सब दिमागी टेंशन हो जाता है, हमारा नींद नहीं ले पाता है। कमर दर्द, ये एक बहुत बड़ी समस्या बन चुकी है और इसका एक बहुत बड़ा रीज़न है कि हम अक्सर नींद नहीं ले पाते हैं, अपने नींद को अलार्म से जगा के तोड़ देते हैं और देर रात तक जागते हैं। पैर में दर्द, हमारे पैर में सूजन आ जाता है। जी हाँ, सूजन आ जाता है, क्यों मालूम है? हम अक्सर नींद को अच्छी से नहीं लेते हैं, ये सब कारण है। और अभी मैं आपको बता रहा हूँ, अभी वीडियो में नहीं छोड़िएगा, ठीक ना। इसके साथ ही आपका जो मेंटल प्रेशर होता है वो तो बढ़ ही जाता है। अब जो बोलने जा रहा हूँ उसे थोड़ा दिल थाम के रखिएगा, क्योंकि ये बहुत ही रिस्कली है। इससे आपका जो हार्ट होता है ना, हार्ट अटैक, जी हाँ हार्ट अटैक उन्हीं लोगों का होता है जो अक्सर रात में जागते हैं, देर रात तक जागते हैं और कम नींद लेते हैं। जी हाँ, उन्हीं लोगों का होता है, आप गौर कर सकते हैं, सोचिए। दूसरी बात कि जब आप कम नींद लेते हैं तो आप समय से पहले बूढ़े हो जाएंगे और आप केयर लगा रहे हैं, हेल्थ केयर, वो केयर कुछ नहीं काम देगा। आपका नींद जितना है वो एक वरदान है, भगवानों का दिया हुआ वरदान है। अगर नींद नहीं होता तो सूर्य और चांद का क्या काम होता है।
अगर आपको नींद नहीं होता है तो या फिर सूर्य ही होता है पूरा, या फिर चाँद होता है, ठीक ना। तो आप ये मेडिसिन लेना छोड़ दीजिए और ये नींद पे ध्यान दीजिए, सात घंटा मिनिमम, और अगर आप जनरली चाहते हैं तो आठ घंटा भी सो सकते हैं। हमारे पास फिर भी बचते हैं सोलह घंटे, सोलह घंटा में बहुत कुछ कर सकते हैं। और साथ ही मैं अब ये बताऊंगा जो मेरे साथ हुआ है। जी हाँ, ध्यान से सुनिएगा। मैं टेंथ और ट्वेल्थ में ये मोटिवेशन के कारण मैं ज़्यादा पढ़ मतलब बहुत रात तक पढ़ता था और छः घंटे या पाँच घंटे सोता था, जिसके कारण क्या हुआ कि मैं चौदह और सोलह के टेन और ट्वेल्व का एग्ज़ाम क्लियर किया, ठीक ना। और मेरे कुछ खास परसेंटेज नहीं आए, सेवेंटी सेवन परसेंट है। लेकिन क्या हुआ कि मेरी जो हाइट थी वो बिल्कुल ही रुक गई। मेरी अभी हाइट पाँच एक है, जबकि मेरे फादर की हाइट मेरे से बहुत ज़्यादा है। तो आप अपने बच्चों को ध्यान में दीजिएगा कि अगर वो बच्चे आपके ग्रोइंग एज में यानी बारह से सोलह साल के बीच अगर नहीं सो रहे हैं सात घंटे, तो मैं एकदम पक्का बोल रहा हूँ कि वे अपने फादर के हाइट को टच नहीं कर पाएंगे, वे नाटे हो जाएंगे। और आप कितने भी मेडिसिन खिलाते रहिए, जी हाँ आप ही बोल रहा हूँ, कितने भी मेडिसिन खिलाते रहिए, आप नहीं बढ़ा पाएंगे उनकी हाइट, क्योंकि जनरली जो वरदान दिया गया है हमारे ईश्वर भगवान अल्लाह की तरफ से, वो आपको नींद में है। तो नींद लेनी चाहिए आठ घंटे। मैंने सारे साइड इफेक्ट बता दिए, यहाँ तक कि मधुमेह जो कि शुगर होता है, डायबिटीज बोलते हैं आप, वो भी हो सकता है। तो आप नींद लीजिए, उसके बाद सुबह का टहल कीजिए पंद्रह मिनट, ये आपका जीवन का वरदान दे देगा। एक जीवन बोल रहे हैं, ये आपको वरदान के रूप में मिल जाएगा। जी हाँ, आज की वीडियो मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। लगा कि ये वीडियो ज़रूरी होगी क्योंकि मेरे साथ ऐसा हो चुका है। अभी मेरी हाइट पाँच फुट एक इंच है, जो कि काफ़ी कम है, और मैं फिर भी किसी को दोष नहीं देता क्योंकि मैं स्वयं दोषी हूँ, मैंने अच्छे से नींद नहीं लिया, ठीक ना। तो वीडियो को यहीं पे समाप्त करता हूँ। चैनल सब्सक्राइब और बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिए।